हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेक्स रोख सम्मोहन व्यसनमुक की तग्य हूँ आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ एक ऐसी मानसीक भीमारी जिसको बोलते है साइकलोथाइमिया कि कोई भी ऐसी वीमारी जो दो साल तक चल रही है और जिसमें एक तो मूड जो है वह थोड़ा डाउन है इतना डाउन नहीं पर देप्रेशन कहां जाएा ? है फुल फुलेस्ट डिप्रेशन भब था है श्सक्राइब वह इतना नहीं कि उसको परा शो मैननेज मसं बोल सकते मैं नहीं हूं पुरा इप्रेस नहीं है. मगर वो साइकल जासा ठीपरेशन, ठोड़ सा डाता, ठोड़ सा अपता, यह लोग आक्च्वली कर चाह के भर, मतलब कहरेंने जाते हैं. यहतो सामाज में वैशा कर लिविए निकल जाते हैं. अगर उनको जो घरवाले रहे तो उनको मालो में की कुछ ना कुछ गड़बर होते हैं और वो कभी-कभी बहुत फास्ट हो सकता है कि 15 दिन डिपरेशन थोड़ा सा रहून है साइकलोथाइमिया पन्रा दिन लो मूड है और बाद में पन्रा दिन थोड़ा हायमूड है लो मूड इसा चालू रहता है साइकलिस्तो फ्राइकलोथाइमिया बोलती इसको तो जब डाउन हो जाए तो उसमें चिड़ चड़ा पन है ज्यादा बाते करना लोगों से मिलना जूलना कुछ तभी नए सओदे करना उतना नहीं है अधा लोगों को लगता है कि थोड़ा स थोड़ी घड़बर लगती है मगर इतनी नहीं कि उसको डॉक्टर के तरफ लेकर जा सके तो वो उसको बोलते हाय साइड और लो साइड हाय साइड और लो साइड और बीच में कभी-कभी यह नॉर्मल भी रहते हैं तो ऐसी बिमारी दो साल तक चली टू येर्स तो इसको सा करने वाले नहीं है या फैमिली मेंबर को कोई तकलीब देने वाले रहते नहीं है तो फिर होता क्या है कि उनको डॉक्टर के तरफ कोई लेकर जाता नहीं ये निकल मतलब ऐसी धग जाता है सरभाई हो जाते हैं मगर आप अभी आप वीडियो देख रहे तो आपके आजू- तक क्योंकि उसके लिए जैसा साइको तरफिये कॉग्णिटीव फिर थेरपी राइशनल इमोट्यू वियर थेरेपी आरी बीटी है सी बीटी है साइको तरफिये डवाईयां हैं तो इनसे मतलब उसका हम इलाज करते हैं तो उनका नॉरमल जीवन वह जी सकेंगे वो यह लोग खुद भी आ सकते हैं इलाज करने के लिए ऐसाने कि उनको किसने जबर्रस्ति लाना चीए करके यह कभी-कभी फिर हाइदी टाइड रही हाइमून रहा तो उसमें फिर शराब के शिकार बन जाते हैं बैसन करना चालू कर देते हैं या बहुत जादा डिप्रेश तो उनको मारे शप्राइड, यह लाइड कार बजा हैं या जाते हैं यह लाइड प्रेश करना कि उनको किसने हैं यह लिए हैं पर रहाइड करने कि इस आप दे़गी आर जसे बाहान